नमस्कार, welcome to nursingSmart. nursingSmart के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। शाम से जो घटनाक्रम चल रहा है एम्स NORCET 4 को लेकर के, उसके बारे में बच्चे जानना चाह रहे हैं nursingSmart का पक्ष, जो कि हम आप लोगों के साथ में यहाँ पर बहुत ही शॉर्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। और इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है कि क्या इस सब के चलते पेपर कैंसिल होगा क्या, तो हम अपना व्यू जो है इसमें आप लोगों के सामने एकदम से ऑनेस्टली रख देना चाहते हैं। शाम से जो एक पीडीएफ और अलग-अलग स्क्रीनशॉट जो सर्कुलेट हो रहे हैं चारों तरफ में, उसके बारे में हम अपनी तरफ से आपको टेक्निकली जानकारी दे देते हैं कि उसके, उसको लग-, देखते हुए एम्स जो है वो क्या करने वाला है। सबसे पहले ब्रीफ कर दें आप लोगों को कि जो सर्कुलेट हो रहा है एक पीडीएफ, और वो पीडीएफ भी उन्हीं स्क्रीनशॉट्स का है जो कि हर एक पर्टिकुलर क्वेश्चन जो इसकी, अ, कंप्यूटर स्क्रीन पर जो जिस दिन एम्स का NORCET का एग्ज़ाम हो रहा है और उस दिन स्क्रीनशॉट लिए गए होंगे। अगर आप ध्यान से देखें तो इस स्क्रीनशॉट में एक सबसे बड़ी बात जो सामने नज़र आ रही है, जो कैंडिडेट के सिस्टम से स्क्रीनशॉट लिए गए हैं, जिस कैंडिडेट के सिस्टम से ये स्क्रीनशॉट लिए गए हैं उनके रोल नंबर जो हैं, एनरोलमेंट नंबर जो हैं वो साफ-साफ नज़र आ रहे हैं। एक में शुरुआती एक स्क्रीनशॉट में उनकी जो फ़ोटो जो है वो भी नज़र आ रही है। एम्स इसको लेकर के क्या करेगा, क्या रूल रेगुलेशन बनते हैं, उसके एक्टिनियम में क्या चीज़ें हैं, जो कि किस स्तर का एक्शन इसमें होने वाला है। अब हम आप लोगों को बता दें, बच्चे अपने स्तर से कुछ भी बोल देते हैं कि सर वो फलानी एग्ज़ाम में ऐसे हुआ, फलानी एग्ज़ाम में ऐसे हुआ। हम यहाँ पर आपको बोल दें, इस इंस्टीट्यूट का नाम है एम्स, और बोलते हैं ना कि भाई वो पुलिस ऐसा करती है, वो बंदा ऐसा करता है। तो अब एक्शन का स्तर समझ लीजिए कि सबसे पहली बात ये तो जांच का विषय होगा कि जिनकी फ़ोटो नज़र आ रही है, जिस कैंडिडेट की फ़ोटो यहाँ पर नज़र आ रही है, एक्चुअल में वो उसी ने स्क्रीनशॉट लिए हैं जो कि मतलब मोस्ट प्रोबेबली उसी के द्वारा लिए गए हैं। हम इन चीज़ों का कहीं से भी खंडन नहीं कर रहे हैं। वन परसेंट चांसेज ये हो सकता है कि इसमें इनविजिलेटर की साजिश इस तरीके से हो कि दूसरा बंदा फंसे और मतलब हम बच करके निकल जाएं, क्योंकि ये निश्चित है इसमें जो चांसेज हैं, स्क्रीनशॉट जो है वो स्टूडेंट की हेल्प के लिए स्टूडेंट ने ना लेकर के किसी टीच जो इनविजिलेटर रहा होगा उसने लिए हैं। और हमारी जानकारी में एम्स में जो इनविजिलेटर्स जाते हैं वो एम्स के खुद के होते हैं।
एम्स का खुद का स्टाफ होता है एम्स दिल्ली का, जिसमें कोई भी हो सकते हैं, टेक्नीशियंस भी होते हैं, कई एक दो डॉक्टर्स की भी बड़े काम के लिए जो पोस्ट पोस्टें लगती हैं जो एडमिन में हैं, मीन्स काफ़ी लोग जो होते हैं उनके क्लेरिकल डिपार्टमेंट से भी उनके एग्ज़ाम कराने के लिए लोग जाते रहते हैं इधर उधर। जब भी इंडिया के अंदर डेली एग्ज़ाम होते हैं, एक तरीके से समझ लीजिए एम्स के तो हर हफ्ता पंद्रह दिन बीस दिन के अंदर जो एग्ज़ाम रहते ही रहते हैं। एम्स इसमें बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शन लेने वाला है, पहली चीज़ ये तो समझ के रख लीजिएगा। कैंडिडेट की जहाँ से भी भूमिका नज़र आएगी, समझ लीजिए वो वो बोलते हैं ना सात पुश्तें वो ख़राब हो गई, समझ लीजिए, ठीक है ना। वो तो आसपास के सात पुश्तें का मतलब है यहाँ पर सात आसपास के सात गांव है ना, कभी ज़िंदगी में चीटिंग नहीं सोचेंगे, ये समझ लीजिए, जो भी कैंडिडेट इसमें इन्वॉल्व पाया गया। दूसरा दूसरी बात है, जिस भी डिवाइस से, जो कि मोस्ट प्रोबेबली फ़ोन ही रहा होगा, जिस भी डिवाइस से ये पिक्स ली गई हैं, स्क्रीनशॉट लिए गए हैं, स्क्रीनशॉट तो नहीं बोलेंगे नहीं, पिक्स ली गई हैं, फोटोग्राफ्स जो खींची गई हैं, स्क्रीनशॉट नहीं है, किसी दूसरे डिवाइस से फोटो खींची गई हैं। ये क्या है, जैसे समझ लीजिए कि ये कैंडिडेट है और ये यहाँ पर इन्विजिलेटर है, इस कैंडिडेट की हेल्प के लिए इन्विजिलेटर ने पिक खींची है और इसने एक्स वाई जेड तीसरे बंदे को ये फ़ोटो खींच खींच के भेजी और यहाँ से जो रिवर्ट आया है उसके आंसर आए हैं, जो कि लगभग 59 क्वेश्चंस के जो स्क्रीनशॉट हैं, सॉरी पिक्स जो हैं वो शेयर की गई हैं किसी थर्ड पर्सन के साथ में। इसमें इन्वॉल्व उस टीम के जितने भी इन्विजिलेटर्स हैं सारे लपेटे में आएंगे एम्स के। नोट कर लीजिएगा हमारी चीज़ों को, क्योंकि बहुत बड़ा अपराध हुआ है, ये बहुत बड़ा अपराध हुआ है कैंडिडेट्स के भविष्य के साथ में जो खिलवाड़ करने की कोशिश की है। जो भी लोग इसमें इन्वॉल्व पाए जाएंगे, एम्स बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन इसके ऊपर लेने वाला है। अब बात एक्चुअल बात कि कैंसिल होगा क्या पेपर, देखी जाएगी, इंटेंसिटी देखी जाएगी कि क्या ये जो एक ही पीडीएफ शेयर हो रहा है तो ये कहीं से एक ही सेंटर से है, तो मोस्ट प्रोबेबली केवल उस सेंटर के एग्ज़ाम्स जो हैं वो कैंसिल कर दिए जाएं, ठीक है। क्या वाकई में ऐसा होगा? ऐसा भी ज़रूरी नहीं है। इंक्वायरी के दायरे में आ सकते हैं। जिस क्लासरूम में, जिस एग्जामिनेशन रूम में यहाँ से जो ये पिक्स जो लीक हुई हैं और जहाँ पर ये जो सारा काम किया गया है उस क्लासरूम में इन्वॉल्वमेंट देखी जाएगी दूसरे बच्चों की। अदरवाइज ये बच्चे को तो बाहर किया ही जाना है, समझ लीजिए। और इंक्वायरी का सब्जेक्ट है कि भाई इसमें बच्चे की, इस कैंडिडेट की कितनी इन्वॉल्वमेंट है, जो कि 99% नज़र आती है प्रेमा फेसी, ठीक है। अब कैंसल हमें बहुत कम चांस नज़र आता है, हमें लेस देन 1% चांस नज़र आ रहे हैं कि एम्स इस पेपर को कैंसिल करेगा। रिजल्ट, रिजल्ट 100% जो है वो डिले हो गया है, 100% डिले हो गया है। एम्स ने अपनी प्रिलिमिनरी इंक्वायरी बिठा दी होगी। आज शाम से जो ये सर्कुलेट हो रहा है उसी से पहले हम श्योर हैं एम्स ने अपनी इंक्वायरी जो है वो बैठा दी होगी। और हमारा हिंट समझ लीजिएगा, हमारा इशारा आप समझ लीजिएगा कि इसमें काफ़ी बड़े-बड़े लोग भी इसमें जो इंक्वायरी के दायरे में आ सकते हैं। समझ लीजिए तथाकथित बड़े लोग भी इस इंक्वायरी के दायरे में आ सकते हैं, जैसा कि साल भर पहले राजस्थान जयपुर में हुआ था।
ठीक है ना? तो ये चीज़ समझ करके चलिए कि एम्स NORCET फोर में जो ये गंदगी करने की जिन्होंने भी कोशिश की है ना, उनको एम्स ठीक से, उनके साथ में ठीक से निपटने वाला है, ये समझ लीजिए। तो कैंडिडेट्स को कहीं से भी डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है, डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं है। ऐसी चीज़ें जब आती हैं तो बड़ा दिल दुखता है, जब मेहनत करता है बच्चा, मेहनत करता है टीचर, मेहनत करता है, बड़ा दिल दुखता है। लेकिन आप निश्चिंत रहिए, ये बहुत ही छोटे से लेवल पर हुआ होगा, लेकिन एम्स इसको बहुत बड़े लेवल पर लेकर के इसकी इंक्वायरी करेगा। और आप इसमें वो मत समझ लीजिएगा कि निशा वो पहुंच होगी किसी की, वो छूट जाएंगे या ऐसे नहीं। ये समझ लीजिए जो पहला जो चीज़ है ना, ये ये जो टेलीफोनिक डिवाइस, जो फ़ोन डिवाइस जो है जिससे ये खींची गई होंगी तस्वीरें, वहीं से वार करेगा। और ये कुछ भी मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि कैंडिडेट का उसमें सब कुछ नज़र आ रहा है। बच्चे जो हमसे चाह रहे थे उनके आंसर्स जो हैं वो हम समराइज़ कर देते हैं कि क्या पेपर कैंसिल होगा। nursingSmart का व्यू है लेस देन वन परसेंट चांस है कि पेपर कैन्सल होगा। तो रिज़ल्ट कब आएगा? रिज़ल्ट दस से पंद्रह दिन के अंदर आने वाला था, तो अब हमें लगता है तीस जून तक तो शायद रिज़ल्ट जो है वो शायद नहीं आएगा। हमें जो लगता है तीस जून तक जो है रिज़ल्ट अब होल्ड हो गया है, क्योंकि छोटी सी इंक्वायरी तो इसके ऊपर बनती है और उसको एम्स अपने हिसाब से अपने स्तर पर अपने आप बड़ा कर लेगा। कुछ भी डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं है। और देखते हैं, ये हमारा व्यू है और जो चीज़ें हैं एक दो दिन के अंदर जो है पिक्चर्स जो हैं वो इस चीज़ की जो पिक्चर है वो ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। बड़ी स्क्रीन पर करना चाह रहे थे लेकिन थोड़ा सा समय नहीं मिल पा रहा था, लेट भी हो गए थे, तो सोचा कि आप लोगों के साथ में ये चीज़ें शेयर करें। बच्चे बड़े जिन्होंने पेपर अच्छा किया है, ऑब्वियस सी बात है पेपर जिस स्तर का था हम डिस्कस कर चुके हैं और कमिंग सेशंस में डिस्कस करेंगे भी, तो उस चीज़ को जो है वो देखा जाएगा और बच्चों को एक परसेंट भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा, हम बहुत कम बोलते हैं और इस सेशन पे आने वाले कमेंट्स का हर एक का जो भी सोबर क्वेश्चंस आते हैं, क्वेश्चंस मतलब समझ जो भी मीन्स क्वेश्चंस आते हैं उनका आंसर देने की कोशिश करते हैं। आप भी अपने विचार हमारे साथ में शेयर कीजिएगा अगर किसी का किसी एग्जामिनेशन सेंटर पर ऐसा एक्सपीरियंस रहा है तो, क्योंकि इस एग्ज़ाम को देने के लिए पाँच पाँच हज़ार रुपये खर्च होते हैं, छोटी मोटी बात नहीं है। और हम अपने स्तर पर इसको उठाने वाले हैं और अपनी तरफ से nursingSmart जो है इसका एक ड्राफ्ट तैयार करके सुबह कल मेल और पोस्ट करने वाला है एम्स को भी और पीएमओ में भी। इस सेशन में इतना ही, मिलेंगे वेरी नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.